congress और मुख्यमंत्री सुखविंदर सिंह सुक्खू को लगता है ये टारगेटेड और फोकस्ड बजट उनकी सरकार ने दिया है, लेकिन विपक्ष इससे इत्तेफाक नहीं रखता। बजट चर्चा पर रणधीर शर्मा भाजपा के वरिष्ठ नेता हैं, वो हमारे साथ हैं, चर्चा में आज उन्होंने भाग लिया। सबसे पहले रणधीर जी, आपका बहुत बहुत स्वागत।
धन्यवाद।
बजट सुखविंदर सिंह सरकार कह रही है फोकस्ड है, प्लान्ड है, उन योजनाओं को लेकर रेखांकित करता है जिससे सीधा जनता की उम्मीदें जुड़ी हैं। आपको सरकार का ये जो दावा है ठीक लगता है?
सरकार का ये दावा पूरी तरह से खोखला है। इस बजट में कोई नई दिशा नहीं, कोई नया विजन नहीं। ये जो व्यवस्था परिवर्तन का नारा है वो भी इस बजट में कहीं नजर नहीं आता। आप देखेंगे अधिकतर ये 2023-24 का बजट 2022-23 के बजट की ही फोटोस्टेट कॉपी है।
ये Himachal की बात कर रही हैं या मोदी सरकार का अनुसरण करने की बात आप कह रहे हैं?
नहीं, देखिए, Himachal के बजट की कॉपी है। मैं जो बजट अनुमान है उन पर चर्चा करना चाहूंगा। जो बजट बंटता है, सौ रुपये में से छब्बीस रुपये वेतन के लिए हमारी सरकार ने रखे थे, छब्बीस ये रख रहे हैं। दस रुपये पेंशन के लिए हमारी सरकार ने रखे थे, ग्यारह रुपये ये रख रहे हैं। हमारी सरकार ने जो पूंजीगत कैपिटल वर्क्स हैं उनके लिए उनतीस रुपये रखे थे, ये भी उनतीस रख रहे हैं।
लेकिन रोजगार से जोड़ दिया रणधीर जी, कम से कम आप ये तो मान, मानेंगे। चार्जिंग स्टेशन बनाने की बात कही, कहा युवाओं को रोजगार दे देंगे, सब्सिडी उनको दे देंगे, बैंक से लोन दिलवा देंगे। उन्होंने कहा ई वाहन दे देंगे ट्रक वालों को, बस वालों को, टैक्सी वालों को। वो कहते रोजगार तो हम वहां भी पैदा कर देंगे, वाटर सेस लगा दिया। और क्या चाहते हैं आप सरकार से?
देखिए, ये कोई नई बात नहीं है। इलेक्ट्रिक व्हीकल पॉलिसी हमारी सेंट्रल government की है।
रोजगार देना आप बड़ी बात नहीं मानते,
मैं आपसे बात करना चाहता हूं कि भाई ये जो इलेक्ट्रिक व्हीकल्स की शुरुआत है, मैं उसी पर तो आना चाह रहा हूं। ये तो पिछले बजट में हमारी सरकार ने की हुई है और केंद्र सरकार, हमारे केंद्रीय मंत्री आदरणीय नितिन गडकरी जी कितने उसको साथ उसको लागू कर रहे हैं।
लेकिन रोजगार से तो आपने नहीं जोड़ा रणधीर जी।
देखिए, रोजगार के साथ धीरे धीरे जुड़ेगा। आप इलेक्ट्रिक व्हीकल्स की ओर बढ़ेंगे तो नेचुरली वो रोजगार के साथ भी जुड़ेगा। आज आप जिस सब्सिडी की बात कर रहे हैं वो सब्सिडी आप तब देंगे ना जब केंद्र की पॉलिसी को लागू करेंगे। आप अपना क्या दे रहे हैं, अपना क्या विजन है? ग्रीन Himachal की बात करें, कब से Himachal में शुरू है? आदरणीय प्रेम कुमार धूमल जी थे तो पॉलीथीन बैन हो गया था, कार्बन क्रेडिट्स की बात तब हो रही थी।
भाजपा
ग्रीन Himachal तब से शुरू है, आज इनकी सोच नहीं है।
आप और नेता प्रतिपक्ष जयराम ठाकुर दोनों एक ही बात कह रहे हैं, लेकिन एक सवाल इसमें जनता जरूर जानना चाहती है उसका जवाब।
वो पूछ रही है कि केंद्र के वक्त में डबल इंजन की बात होती थी, ये योजनाएं तब की भी हैं, आप भी इनको लाने का दावा कर रहे हैं, आप ही के वक्त में ये आई, लेकिन इनके अंदर जो बदलाव की स्थिति है, जिस व्यवस्था परिवर्तन की बात सुखविंदर सिंह ठाकुर कह रहे हैं, वो कहते हैं युवाओं को हमने, टैक्सी वालों को हम पैसा देंगे, हम उनको प्रेरित करेंगे कि वो ई वाहन चलाएं, चार्जिंग स्टेशन लगाएं, पैसा कमाएं, ये जो सौर ऊर्जा लगाएं, चार बीघा में पंद्रह लाख रुपए कमाएं। आपकी सरकार ऐसा क्यों नहीं कर पाई?
देखिए भाई, इलेक्ट्रिकल व्हीकल्स की शुरुआत हमारी सरकार ने की। टैक्सी तो टैक्सी वाला चला रहा है, आज डीजल पेट्रोल वाली चला रहा है। तो जब ई व्हीकल्स की पॉलिसी लागू होगी, ई व्हीकल्स आगे आगे बढ़ेंगे तो नेचुरली वो टैक्सी वाला ही टैक्सी, उससे ज़्यादा रोजगार कहाँ है? आज उसकी टैक्सी पेट्रोल डीजल से चल रही है, कल इलेक्ट्रिसिटी से चलेगी। तो इसलिए ये कोई नए रोजगार की बात नहीं है।
रिसोर्स मोबिलाइजेशन आपको लगता है सरकार कर रही है? क्योंकि वाटर सेस की बात की जा रही है, यहाँ कहा जा रहा है कि हम ग्रीन एनर्जी, ग्रीन राज्य की तरफ बढ़ेंगे, लेकिन वाटर सेस, शराब की बिक्री एक बड़ा हमला है। शराब आप तो सिर्फ रिन्यू कर देते थे ठेकों को, ये कहते हैं नीलाम करके हमने छत्तीस प्रतिशत ज़्यादा पैसा कमा लिया।
देखिए, जहां तक रिसोर्सेज की बात है, चाहे वाटर सेस हो चाहे शराब पर मिल्क सेस हो, ये दोनों जनता पर बोझ पड़ेंगे। ऐसा ठीक है कि शराब सेस पर कोई बोलता नहीं है, परंतु शराब पीने वालों पर तो बोझ है ही है ना।
लेकिन मुख्यमंत्री तो कह रहे हैं दूध पियो, शराब क्यों पीते हो?
इसीलिए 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 अगर शराब नहीं पियेंगे तो सेस कहाँ से आएगा? मुख्यमंत्री जी तो शराब पीने के लिए प्रेरित कर रहे हैं कि तभी दूध पिएंगे। इसलिए इन चीजों से असर नहीं पड़ता।
तो आपको
संसाधन बढ़ाने के लिए मैंने कहा himachalpradesh रिच है, मैंने अपने बजट भाषण में कहा himachalpradesh रिच है, आप जड़ी बूटियों पर पॉलिसी लाओ ना, आप बेरोजगारों को रोजगार भी देंगे, आय के संसाधन भी बढ़ाएंगे, जनता पर कोई बोझ नहीं। आप माइनिंग पॉलिसी लाओ ना, रेत बजरी जो लूट के ले जा रहे हैं, इलीगल माइनिंग हो रही है, उसको उसकी रॉयल्टी लो ना।
सुझाव सुझाव तो मांग रही है सरकार, खुद मुख्यमंत्री कह रहे हैं सुझाव दें, और सुझाव देने के साथ वो ये बात कह रहे हैं, लेकिन भाजपा का इशारा ये लगता है वो शराब पीने वालों को ज्यादा प्रेरित या उत्साहित करना चाहते
देखिए, वो तो वो कर रहे हैं प्रेरित कि आप ज्यादा शराब पियो तब मैं दूध सस्ता करूंगा।
हैं। आप नहीं,
हम तो ये कह रहे हैं कि आप ईमानदारी के साथ, हमने कहा आज भी हम कोऑपरेट करेंगे, आप इन्वॉल्व तो करो हमें कहीं, हम आपको और भी सुझाव देंगे, परंतु हमारे ये कहने के बाद भी मुख्यमंत्री उखड़ जाते हैं, उनको छोटी सी बात पिंच कर जाती है।
आप चुभने वाली बात करते ही क्यों हैं?
नहीं देखिए, जब हम विपक्ष में हैं तो कुछ तो बोलेंगे।
वो तो कह रहे हैं मैं तो पूर्व मुख्यमंत्री, आम आदमी के सपने तो पूरा करूंगा, ग्रीन फील्ड का जो पूर्व मुख्यमंत्री का सपना था वो भी मैं पूरा कर दूंगा।
निश्चित रूप से उसको पूरा करिए, जिस दिन पूरा होगा हम बधाई देंगे। परंतु भाई आपने जो गारंटियां दी है, जिन वायदों को करके आप जनता से सत्ता में आए हैं, जरा उन वायदों की ओर भी तो ध्यान दो।
ये पिंच करने वाली बात से मेरे को एक और बात याद आई। आप तो मतलब वो दुखती रग congress की छेड़ने की कोशिश करते हैं जहां कहते हैं डिप्टी सीएम, डिप्टी सीएम के ऊपर सवाल आपने एक नया उठाया। आ, क्या सवाल, क्या क्या बात आपने डिप्टी सीएम को लेकर कही?
नहीं, मैंने सिर्फ इतना कहा कि जब मुख्यमंत्री उप मुख्यमंत्री बने तो प्रदेश में प्रचारित किया गया बहुत अच्छी जोड़ी है, ये जोड़ी नंबर वन है, और जब होर्डिंग्स प्रदेश में लगे तो उप मुख्यमंत्री की फोटो गायब हो गई, तो सिर्फ सुक्खू भाई साहब ही छा गए, तो वो जोड़ी नंबर वन का नारा फ्लॉप हो गया।
तो पिंच तो होगा ना।
तो ये सच्चाई है, हार्ड फैक्ट है।
आपके एक नेता कह देते हैं कि एक्सीडेंटल मुख्यमंत्री का बात कही जाती थी जयराम ठाकुर के लिए, एक्सीडेंट Deputy Chief Minister बन गए, तो दुख और मतलब कहीं ना कहीं तो
नहीं, देखिए हमने क्या कहा है कि congress ने भी कोई मुख्यमंत्री घोषित नहीं किया था और कई लोग मुख्यमंत्री का नारा लगाकर चुनाव लड़ रहे थे, चाहे वो कौल सिंह ठाकुर मंडी से थे, आशा कुमारी जी चंबा से थी, हमारे यहाँ भी रामलाल ठाकुर थे, मुकेश अग्निहोत्री थे, सुखविंदर सुक्खू जी थे। तो अब कौल सिंह ठाकुर जी को पूर्ण चंद ठाकुर जी ने हरा दिया, आशा कुमारी को डीएस ठाकुर ने हरा दिया, रामलाल ठाकुर जी मेरे से हार गए। तो चीफ मिनिस्टर बने तभी बने, ये तीन हारे तो वो एक्सीडेंटली हुए ना।
जो हा,
हमने तो कहा मुकेश जी जयराम जी को एक्सीडेंटल कहते थे, अब सुक्खू जी को क्या कहेंगे ये बताओ।
तुम दरार, ये भाजपा दरार क्यों पैदा करना चाहती है? सरकार तो पांच साल चलेगी, ये तो बार बार बात कह रहे हो।
नहीं, उनके कहने से कुछ नहीं होता। ये सरकार हमारे गिराने से नहीं गिरेगी, परंतु इनके कारनामों से गिरेगी। आप विधायक निधि बंद करेंगे, वो हमारी थोड़ी बंद हो रही है, congress के विधायकों की भी हो रही है। आप डेवलपमेंट वर्क्स रोकेंगे, लोग कंस्टिट्यूंसी में क्या जवाब देंगे? आप संस्थान बंद करेंगे, प्रभावित congress के एमएलए भी हो रहे हैं। एक दिन दुखी होकर वो खुद आएंगे। और मैं कहता हूं ऑपरेटर ऑपरेशन लोटस हम नहीं, congress के विधायक ही साकार करेंगे।
नहीं, ये तो फूट डालो और राज करो, अंग्रेजों की वो नीति है। आप भाजपा तो ये कोशिश कर रही है कि congress के अंदर फूट डाल दो और उसके बाद सत्ता पलट।
नहीं, हम हम फूट नहीं डाले, हम तो सच्चाई उजागर कर रहे हैं। अब सच्चाई उजागर होने से उनमें फूट डल जाए तो उसमें हम क्या करें?
आपको लगता है डिप्टी सीएम ही खुश नहीं है या आपको लगता है और भी खुश नहीं?
नहीं, congress पार्टी में पूरी तरह से असंतोष है डिप्टी सीएम के साथ जो हो रहा है। अब ट्रांसपोर्ट डिपार्टमेंट की मीटिंग होती है इलेक्ट्रिक बसेस की, इलेक्ट्रिकल बसेस की खरीद पर, और वो मुख्यमंत्री उसमें होते नहीं है, तो दुखी तो होंगे ही बेचारे। और जो मंत्री नहीं बने, चेहरे तो देखिए, राजेंद्र राणा जी, सुधीर शर्मा जी, राजेश धर्माणी जी, बेचारे बोल भी नहीं पाते विधानसभा में, इतने परेशान हैं। तो हम अगर दुखी आदमी की आवाज को उठाते हैं तो हम तो इंसानियत का काम कर रहे हैं।
आप मानते हैं कि ये सरकार की जो बजट की चर्चा है वो इसी पर होनी चाहिए था, या ये जो जख्म जिनको छेड़ने की कोशिश आप कर रहे हैं उससे राजनीति चलेगी, उससे प्रदेश चलेगा?
ये सारी बातें हैं।
बजट पे बजट को लेके भी चर्चा होती है और साथ में थोड़ा राजनीतिक भी रहता है, क्योंकि आपने मुख्यमंत्री जी को भी देखा होगा, वो जब बजट पढ़ रहे थे तो बीच में राजनीतिक टीका टिप्पणी कर रहे थे। कहीं वो पूर्व मुख्यमंत्री जयराम ठाकुर जी का आपका सपना, कहीं वो मेरे को इंगित करते थे, कहीं सत्ती जी को इंगित करते थे। तो राजनीति तो बजट पे उन्होंने ही शुरू कर दी, हम तो उनकी बातों का जवाब दे रहे हैं।
अपने अंतर्विरोधों से गिरेगी या ये सरकार पांच नहीं दस साल राज करेगी?
मुझे पांच साल ही नहीं लग रहे, आप दस की क्या बात करें, तो सालों सालों की बात नहीं, कुछ महीनों की बात।
तो ये थे हमारे साथ भाजपा के वरिष्ठ नेता रणधीर शर्मा। बजट पर चर्चा है, लेकिन बजट पर चर्चा से ज्यादा रंगीन चर्चा उस राजनीति की है जिसको छेड़ने की कोशिश इस बजट चर्चा के दौरान भाजपा के नेताओं द्वारा की जा रही है। दावा भले ही इस छेड़छाड़ के बीच में सियासत को सियासत के उस रंग से चढ़ाने की है जिसमें बौखलाहट और दरार पैदा करने की कोशिशें जरूर होती हों, लेकिन ये बजट चर्चा में आज का दिन congress की उस राजनीति और सियासत की तरफ भी इशारा करता है जहां congress के नेता खुश हैं, ये सरकार पांच साल चलेगी, ये सरकार दस साल चलेगी, ऐसे कई सवाल इन चर्चाओं के साथ जुड़ते नजर आते हैं। कैमरामैन सुभाष के साथ अरुण उनियाल, Surya Samachar, शिमला।